हेलो दोस्तों, स्वागत है एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। आज के वीडियो में मैं Charging Test करूंगा Infinix Zero 5G 2023 Turbo Edition का। इस फोन में जो हमें 5000 मिलियम पर बैटरी देखने को मिलता है और बॉक्स के अंदर हमें ये जो है 33 वाट का एक फास्ट एडेप्टर देखने को मिल जाता है। तो बॉक्स के अंदर दिए गए चार्जर और केबल से इसको चार्ज करेंगे और देखेंगे 0 टू 100% चार्ज होने में कितना ज़्यादा वक्त लगता है। साथ साथ यहाँ पर जो है बीच बीच में टेम्परेचर को भी मेजरमेंट करते रहेंगे। रूम टेम्परेचर की बात करें तो अभी आप देख पाएंगे 25.8 के आसपास। फ़ोन के टेम्परेचर की बात करें तो 27 के आसपास है, जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 27.56, कहीं पर 27.7 है। तो देखते हैं यहाँ पर चार्जिंग के दौरान फ़ोन जो है हीट होता है कि नहीं और साथ साथ 0 टू 100% चार्ज कितनी देर में होता है। तो ये वीडियो आप स्टिल एंड तक देख लीजिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको जो नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो लाने की कोशिश करता रहता हूँ। बाकी वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दिया, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं without wasting time. So let's go. So friends, यहाँ पर मैंने सेटअप कर दिया है। अब मैं करूँगा प्लग को ऑन और जैसे ही फ़ोन में लाइट ब्लिंक होगा मैं यहाँ पर जो है टाइमर को भी कर दूंगा स्टार्ट। और जनरली हम सभी फ़ोन को स्विच ऑन करके चार्ज देते हैं, तो फ़ोन में 1% चार्ज होती है, मैं जो है फ़ोन को स्विच ऑन कर दूंगा। 15 मिनट हो गया है, एक बार चेक करते हैं फ़ोन जो है कितना परसेंट चार्ज हुआ। तो यहाँ पर आप जो है क्लियर नहीं देख पाएंगे, 25% फ़ोन चार्ज हुआ है। ये देखिए 25% चार्ज हुआ है 15 मिनट में। अब जो है टेम्परेचर को मेजरमेंट कर लेते हैं। रूम टेम्परेचर की बात करें तो 26, 25.9 के आसपास। फ़ोन के टेम्परेचर की बात करें तो अभी जो है 32, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और पीछे की तरफ बात करें तो पीछे 33.4 के आसपास। आधा घंटा हो गया है, एक बार और चेक करते हैं फ़ोन कितना परसेंट चार्ज हुआ। तो देख पाएंगे 47% चार्ज हुआ है सिर्फ और सिर्फ 30 मिनट में, जो कि काफ़ी अच्छा स्पीड है। बाकी यहाँ पर टेम्परेचर जो है स्टिल 25 के आसपास। फ़ोन के टेम्परेचर की बात करें तो 34 फ्रंट की तरफ में और बैक की तरफ पे 35, 36 के आसपास। एक घंटा 5 मिनट हो गया है फ़ोन को चार्ज लगाए हुए। एक बार चेक कर लेते हैं बैटरी हमारा कितना परसेंट चार्ज हुआ। तो 1 आवर 5 मिनट में जो है 90% से फ़ोन चार्ज हुआ है। बाकी यहाँ पर टेम्परेचर को मेजरमेंट कर लेते हैं। रूम टेम्परेचर की बात करें तो अभी जो है 25.6 के आसपास है। फ़ोन के टेम्परेचर की बात करें तो फ्रंट की तरफ 33 टेम्परेचर जो है अब थोड़ा सा जो है कम हो गया है, जैसे कि देख पा रहे होंगे। बैक भी जो है 33 के आसपास है। फाइनली यहाँ पर जो है हमारा चार्जिंग कंप्लीट हो गया है। आप अगर देखिएगा चार्जिंग कंप्लीट, फ़ोन 100% चार्ज हो गया है।
एकदम। और अब जो है टेम्परेचर को मेजरमेंट कर लेते हैं। रूम टेम्परेचर जो है 25 के आसपास। फ़ोन के टेम्परेचर की बात करें अब जो है एकदम नॉर्मल हो गया है, देख पाएंगे 29, क्योंकि लास्ट के जो 10% होते हैं वो जो है नॉर्मल चार्ज होता है। तो अगर आप Infinix Zero 5G 2023 turbo edition लेते हैं तो लगभग आपको जो है 1 घंटा 25 मिनट का समय लग जाता है 5000 मिलियम पावर बैटरी को 0 टू 100% चार्ज करने में। तो होपफुली आपको ये Charging Test वीडियो पसंद आया होगा। बाकी इस फ़ोन से रिगार्डिंग और भी बहुत सारे वीडियोस आएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करिए, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको जो नोटिफिकेशन पहुंच जाए। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस फ़ोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन कोई भी करो नीचे कमेंट में कमेंट कर सकते हैं। बाकी मिलता है आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। और यूँ हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बन रहिए Rj Technicals के साथ।